Hello students, I am Dr. Rao. I hope you guys are doing well. Welcome to my YouTube channel Mathematics by Dr. N. Rao. Today I am going to deal with another video lecture based on the change of integration और Multiple integration हम लोग डील कर रहे हैं पिछली कुछ वीडियो से, जिनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ओके, mathematics 2 की प्लेलिस्ट में ये सारे चीज़ आपको मिलने वाले हैं। So change of order of integration, मैंने जैसे आज ये मेरा सेकंड लेक्चर है, मैं इससे पहले भी एक लेक्चर रिकॉर्ड कर चुका हूँ जिसमें मैंने डिटेल में एक एक पॉइंट को डिस्कस किया है कि हम करते क्या और क्यों कैसे करते हैं। फिर से मैं थोड़ा सा चीज़ें रिकॉल कर रहा हूँ कि अगर आपके पास कांस्टेंट लिमिट है तो change of order of integration matter नहीं करता है, लेकिन वेरिएबल लिमिट में ये मैटर करता है। वेरिएबल लिमिट से लिमिट चेंज हो जाती है, है ना, और वो कैसे चेंज होती है आज फिर हम इस video लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक रीजन डिजाइन करते हैं। अब इस क्वेश्चन को डील करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक और share the videos among your classmates and your friends. Comment also in the comment box and press the bell icon to get the further notification. So बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ आने वाली हैं, आप लोग नोटिफिकेशन ऑन रखिए ताकि आपको प्रॉपर टाइम पे, अ, प्रॉपर कंटेंट मिल सके। Okay, now we start the solution. Solution बहुत आसान होता है। फिर से मैं कहूँगा कि इससे पहला वाला वीडियो बहुत ज़्यादा मज़ेदार, मज़ेदार था और ये वीडियो भी बहुत अच्छा होने वाला है, है ना। Change the order of integration this. सबसे पहले मैं अपना गिवन integration लिख लेता हूँ यहाँ पे, छोटा सा काम, फिर उससे रीजन लिख लेता हूँ। गिवन integration मेरे पास क्या है, गिवन integration हो गया I is equals to 0 to 1 x square से 2 minus x, x y d y d x, right. Obviously देखो यहाँ पे जो मेरी limits दी हुई है, वेरिएबल limits मेरी x में दी हुई है, तो y की ये limits हैं, y की limits हैं, है ना, और ये कांस्टेंट लिमिट फिर ऑटोमेटिकली x की हो गई, है ना। तो मैं पहले y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहा हूँ यहाँ पे, फिर x के रिस्पेक्ट में कर रहा हूँ रिजल्टेंट को, है ना। लेकिन चेंज ऑफ ऑर्डर से मुझे इसको सोल्व करना है, मेरे को इस लिमिट का ऑर्डर चेंज करना है, ठीक है, इस लिमिट का ऑर्डर चेंज करना। तो सबसे पहला टारगेट मेरे पास आ जाता है कि रीजन डिजाइन करना जिस पे ये लिमिट डिफाइंड है। उसके बाद उसमें उस रीजन पे ही, सेम रीजन पे आपको लिमिट चेंज करनी है, ठीक। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे, अ, क्या कर लेता हूँ, एंड रीजन आर, आर मेरे पास रीजन क्या हो गया, मेरे पास मैंने जैसे बताया कि x की लिमिट जो दी है मेरे को जीरो से वन, ये भी मैंने बताया कि कैसे हम x और y की limits को आइडेंटिफाई करेंगे, ये बहुत आसान है। Y की लोअर लिमिट मेरे पास एक्स स्क्वायर है, अपर लिमिट y की टू माइनस एक्स है, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं इसको कि x मेरा जाएगा जीरो से और जाएगा x is equals to one तक, राइट, और x मेरा जाएगा, y मेरा जाएगा एक्स स्क्वायर से, राइट, और y मेरा जाएगा कहाँ तक, टू माइनस एक्स तक। ओके, ये मेरे पास है। अब देखो ये ग्राफ बनाने, ये फंडामेंटल चीज़ें हैं, इस फंडामेंटल फंक्शन से इनके ग्राफ बनाने बहुत मुश्किल काम नहीं है, इसलिए रीजन डिजाइन करना बहुत मुश्किल नहीं है, इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मैंने अपना, अ, एक्स वाई कार्टेशियन प्लेन ले लिया यहाँ पे। तो x इक्वल्स टू जीरो का मतलब है align, uh, y axis, okay, x is equals to zero का मतलब क्या हो गया, y axis, okay. X is equals to one का मतलब हो गया line parallel to y axis at the what one unit distance, okay, ये आपके पास हो गया line x is equals to one, ठीक है। अब y is equals to x square, y is equals to x square यानी कि x is, x is, x square is equals to four a y, है ना। ये क्या होगा आपके पास, ये एक पैराबोला होगा, है ना, in the positive direction of y axis and passing through the origin, क्योंकि जीरो जीरो रखने पे दोनों साइड जीरो आ जा रहा है, राइट, तो पासिंग थ्रू द ओरिजिन, ये चीज़, ओके, ये आपके पास पैरा, पैराबोला हो गया। और चाहे तो आप इसको थोड़ा सा और बेहतर कर लें, देखो ग्राफ, ग्राफ अच्छा करने के लिए कर रहे हैं, इसको एक काम कर लें, यहाँ पे पहले पैराबोला ड्रॉ कर लें, राइट, ये हो गया आपके पास पैराबोला। मैं वन यूनिट यहाँ पे ले लेता हूँ कि मेरा वन यूनिट ये यहाँ पर है ना, ये लाइन मेरी x is equals to one है, ओके। तो तीन ग्राफ मैं ड्रॉ कर चुका हूँ, x equals to zero, x equals to one, y is equals to x square. Remember y is equals to x square is a equation of the parabola, तुम्हें पता ना x square is equals to four a y, है ना, है, और y square is equals to four a x. अब ये जो होता है आपके पास x square is equals to four a y, it is the parabola along the y axis upward to the positive direction of the y axis. और ये क्या होता है, uh, along the direction of x axis, है ना, open in the positive direction of the x axis, ये वाली चीज़। तो इस तरीके से आप ग्राफ को एनालाइज करना सीख लें ठीक से, ओके। अब y equals to two minus x, है ना, चलो ठीक है, y equals to two minus x क्या है, एक लाइन है, और ये जो लाइन है आपके पास, जैसे आ-, आप इस लाइन का भी ग्राफ बना सकते हैं, y equals to two minus x का मतलब x को जीरो रखिए, x को जीरो आपने किया तो y आपको क्या मिला यहाँ पे, टू यूनिट डिस्टेंस पे, है ना, यहाँ पे कहीं मिलेगा y, चलो यहाँ पे ले लें आप, ये यहाँ पे, तो x को आपने जीरो किया, y आपको टू मिल गया, राइट। अब y को आप जीरो करेंगे यहाँ पे, है ना, y को आप जीरो करेंगे तो यहाँ पे आपको x is equals to भी टू मिल जाएगा। Y को ज़ीरो करिए और x is equals to आपको टू मिल गया, तो x is equals to two आपका कहीं पे होगा, अ, x, क्योंकि देखो x is equals to अगर आप वन रखेंगे तो यहाँ पे y equals to one, यानी कि यहाँ से पास भी होगा ये, वाह कमाल की बात है, है ना। तो आपने y को यहाँ पे ज़ीरो रखा और x is equals to two point यहाँ पे है, तो यानी कि ये ज़ीरो, सॉरी, यहाँ पे, अ, y को ज़ीरो रखा है ना, तो ये टू कोमा ज़ीरो ये पॉइंट आ गया, यानी कि जब मैं इनको मिलाऊंगा तो वन वन से पास हो रहा है ये, है ना, वन वन से पास हो रहा है, ध्यान रखना, क्योंकि x की वैल्यू वन रखेंगे तो y की वैल्यू वन ही मिलेगी, यार ये पॉइंट तुम्हारा वन कोमा वन ही है, है ना। ये x is equals to one, देखो इन x equals to one जब इस कर्व में रखो, इन दोनों का इंटरसेक्टिंग पॉइंट भी आ जाएगा वन कोमा वन, तो यानी कि ये वन कोमा वन से भी पास होगा। तो इन चारों लाइन से bounded रीजन जो आपके पास मिला उसको मैं शेड कर देता हूँ। यहाँ पे ये मिला भाई आपको, है ना, ये रीजन, ठीक है। मेन काम जैसे मैंने आपसे कहा है कि रीजन ड्रॉ करना है, अगर आप रीजन ड्रॉ कर दिए अच्छे से तो फिर काम इतना बचता नहीं है। इसके बाद वेरिएबल लिमिट मेरी किसकी थी, y की थी। Y की मेरी वेरिएबल लिमिट थी, यानी कि मेरे पास जो लोअर लिमिट थी वो भी y का कर्व था और अपर लिमिट भी y का कर्व था। ये मेरे पास स्ट्रिप बनी हुई थी जो एग्जिस्टिंग में दिया हुआ है मेरे को, है ना, कि मेरा y का लोअर लिमिट, लोअर कर्व था एक्स स्क्वायर ये रहा, और अपर कर्व था टू माइनस एक्स ये रहा, है ना। और मेरी x की जो लिमिट थी यहाँ पे जीरो से लेके, अ, मेरी x की जो लिमिट थी यहाँ पे देखो जीरो से वन तक थी, थी, है ना, रीजन मेरा यहाँ तक है ना, तो ये जीरो से वन। लेकिन मेरे को ऑर्डर चेंज करना है तो स्ट्रिप चेंज करनी है मेरे को, हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप लेनी है। पैरेलल पहले दिया, वर्टिकल पहले दी हुई थी, मेरे को इस बार हॉरिजॉन्टल बना लेनी है। और हॉरिजॉन्टल में मैं क्या देख रहा हूँ कि जो मेरा नया लिमिट बन के आ रहा है रीजन का, है ना, नया लिमिट x का क्या जा रहा है, पहले x का लिख लेते हैं, ये रहा यहाँ पे, ये तो ये यहाँ से चलेगा x का, right, x is equals to zero, यानी कि जीरो से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, ये यहाँ तक जाएगा। ये कर्व है मेरा क्या, ये कर्व है मेरा Y is equals to x square, लेकिन मेरे को लिमिट किसकी चाहिए यहाँ पे, एक्स की, तो ये स्क्वायर रूट वाई तक जाएगा, ये जाएगा स्क्वायर रूट वाई तक, क्योंकि ये y is equals to x square है, है ना। तो अगर मुझे एक्स में लिखना है तो मैं लिखूंगा x is equals to plus minus square root y, लेकिन मेरा इस साइड में ये मेरा प-, पॉजिटिव फलक लेना है मेरे को, इसका पॉजिटिव, अ, जो डायरेक्शन है वो लेना है, तो ये x equals to square root y, तो मेरी एक्स की लिमिट आ गई। अब जब मैं यहाँ पे, अच्छा यहाँ भी दो चीज़ बनाई है भाई, ध्यान रखना है ना। जैसे आप इस स्ट्रिप को मूव कराएंगे, है ना, मूव कराएंगे, ये वाली स्ट्रिप जो है आपकी एक्स एक्सिस वाली, ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस, इसको आप यहाँ से मूव कराएंगे, ठीक है, यहाँ से मूव कराते कराते आप यहाँ तक जाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे कर्व चेंज हो रहा है, और जैसे मैंने कहा कि जब कर्व चेंज होता है ना तो तब उसको अलग तरीके से डील करते हैं, है ना। तो ध्यान रखना कि ये दो रीजन में डिवाइड होगा आपका, ये दो रीजन बनाएगा। चाहो तो इन वर्टिसेस के आप, इन पॉइंट्स के आप वो भी लिख लो। जैसे ये पॉइंट है आपके पास, ये हो जाएगा आपके पास, अ, एक्स की वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो और वाई की वैल्यू वन, राइट। ये आपके पास वन वन हो गया। ये पॉइंट आपके पास हो गया ज़ीरो कोमा टू, राइट। ये पॉइंट आपके पास हो गया ज़ीरो कोमा ज़ीरो, है ना। इनको नंबरिंग, इनको आप, अ, वो दे दो आप ज़ीरो, अ, इनको इंडेक्स दे दो zero A, sorry O A B C N हो गया, है ना। तो यहाँ पे दो रीजन बने आपके पास, है ना। तो क्या बना आपके पास कि आपका जो कंप्लीट रीजन है ओ ए बी सी ओ, ये दो रीजन में डिवाइड हुआ आपके पास, ओ ए सी ओ ये रीजन, और दूसरा सी ए बी सी ये रीजन, दो रीजन। हमने देखो दो रीजन बनाने हैं। वजह क्या है दो रीजन बनाने की कि कर्व आपका चेंज हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि देखो स्ट्रिप आपके एक्स एक्सिस जब चलाएंगे यहाँ से तो यहाँ ये वाला कर्व अपर लिमिट सेम चलेगा, लेकिन इसके बाद में कर्व चेंज हो गया यहाँ, यहाँ के जाने के बाद। तो आप इसको दो रीजन में डिवाइड करके चलना है, यानी कि एक्स की लिमिट पहले जीरो से स्क्वायर रूट वाई चली और फिर वाई की लिमिट चली क्या जीरो से वन तक, वाई की लिमिट होगी आपके पास जीरो से वन तक, एंड then, uh, plus अगर आप कहते हैं कि इसको आप आर वन रीजन से डिनोट कर रहे हैं और इसको are to reason से डिनोट कर रहे हैं, टोटल रीजन are है आपके पास, तो आर वन आपने ये निकाल लिया, are to reason आप क्या निकाल रहे हैं, are to reason की लिमिट क्या निकाल रहे हैं, are to reason की लिमिट आपको एक्स आपका जो जाएगा जाएगा एक्स आपका जीरो से ही, क्योंकि आपका ये वाई से स्टार्ट, यहाँ वाई एक्सिस से स्टार्ट होगा, वाई एक्सिस की इक्वेशन वो एक्स इक्वल्स टू जीरो होती है, जीरो से जाएगा लेकिन यहाँ तक, है ना। ये y equals to two minus x दिया हुआ है, इसी को मैं लिख सकता हूँ x equals to two minus y. इस बार y को इधर लिया और x को इधर लिया, आपस में इंटरचेंज कर लिया, तो x की लिमिट मिल जाएगी टू माइनस वाई तक, ठीक है। और अब मेरे को y भी डिसाइड करना है यहाँ से, y मेरा इस बारी यहाँ से चलेगा और यहाँ से वन से लेके टू तक जाएगा, यहाँ मेरी लोअर लिमिट वन रहेगी और ये रीजन में जाएगा टू तक। तो भैया दोनों रीजन बन गए, आपका जो क्वेश्चन चेंज हो गया वो क्या बन गया, आपका इंटीग्रेशन का जो नया लिमिट आया ऑर्डर चेंज करने पे, तो यहाँ पे चेंज ऑफ ऑर्डर करने पे आपको ये बना कि जीरो टू वन ये वाई का लिमिट है और zero to square root y ये आपका एक्स का लिमिट है। इंटीग्रांड मेरे पास क्या था यहाँ पे, x y d y d x, ये था आपके पास एक्स वाई और डी वाई डी एक्स। देखो काम तो मुश्किल नहीं है, है ना, काम बहुत आसान काम है। यहाँ पे फिर से y की लिमिट वन से टू और x की लिमिट जीरो से टू माइनस एक्स। तो स्टूडेंट आपको एक एक स्टेप आप प्रॉपर करते रहिए, थोड़ी सी ग्राफिकल नॉलेज और थोड़ा सा टेंशन, कुछ मुश्किल नहीं है। पहली लिमिट किसकी है मेरी, x की है, ध्यान रखिए पहली लिमिट x की है क्योंकि ये y के टर्म्स में है, तो x की लिमिट पहले, तो मैं यहाँ पे चेंज ऑफ ऑर्डर में पहले x का करूँगा, देन मैं करूँगा जो रिजल्टेंट आएगा y का, है ना। इसी तरीके से यहाँ पे ये पहली x की लिमिट है, पहले मैं x के रिस्पेक्ट में करूँगा देन y का, तो मेरा ऑर्डर चेंज हो चुका है। यहाँ पे गौर से देखिए, ये मेरा ओरिजिनल था y के रिस्पेक्ट में पहले था, फिर x के रिस्पेक्ट में, क्योंकि मेरी ये y की लिमिट पहले दी हुई थी, ठीक है। अब मैंने ऑर्डर चेंज कर दिया, ऑर्डर चेंज करने के बाद मेरा ये कन्वर्ट हुआ। तो यहाँ पे दो को दो नंबर में आपसे ये पूछ लेगा find the change the order of the limit, आपसे ऑर्डर करा लेगा, दो नंबर यहाँ पे रुकवा लेगा, या फिर आपसे पूछ लेगा sketch the region for the following given limits. अच्छा, आपने ये कर लेना है, दो नंबर में ये पूछ सकता है, या फिर आपसे इसको पूरे को सोल्व करा लेगा लॉन्ग आंसर्स में। तो चलिए सोल्व कर लेते हैं। सोल्व करने में तो इसमें अब कुछ रहा नहीं है। जीरो से वन, इसको आप एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे, वाई कांस्टेंट ट्रीट करेंगे, तो ये आपके पास हो गया x square by two y, और लोअर लिमिट होगी आपके पास जीरो, अपर लिमिट होगी आपके पास वाई, ठीक। एक्स के रिस्पेक्ट में आपने इसको इंटीग्रेट कर दिया और डी वाई। सिमिलरली आप यहाँ पे आ जाएंगे वन से टू, एक्स के रिस्पेक्ट में आप इसे इंटीग्रेट करिए, x square by two y, lower limit आपकी होगी जीरो, अपर लिमिट होगी टू माइनस वाई और डी वाई। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जीरो से वन आपने अपर लिमिट वाई की जगह रख, एक्स की जगह रखनी थी, यहाँ पे एक्स के रिस्पेक्ट में करें तो एक्स की जगह रखनी, Square root y whole square right into y by two and then minus lower limit आपने एक्स की जगह ज़ीरो रखनी है तो ये हो जाएगा ज़ीरो राइट यहाँ पे हो गया आपके पास ये d y and then plus one by two upper limit आपने रखा है यहाँ पे एक्स की जगह two minus y whole square by two and minus lower limit आपने रखा ज़ीरो डी वाई ओके अब इसको सिंप्लीफाई कर लें। अब सवाल में ऐसा कुछ रहा नहीं, ये वाई स्क्वायर रूट वाई का स्क्वायर हो गया वाई यानी कि वाई स्क्वायर बाई टू हो गया y square by two d y right and then plus one by two यहाँ पे आप चाहे तो इसको एक्सपेंड कर लें फोर अच्छा वन बाई टू को आप यहाँ से बाहर निकाल लें, ऐसे आप यहाँ से वन बाई टू को यहाँ से भी बाहर निकाल सकते हैं, वन बाई टू आ गया आपका बाहर, और आप चाहे तो इसको थ्रू आउट बाहर निकाल सकते हैं, पूरे में वन बाई टू कॉमन ले सकते हैं आप यहाँ पर ब्रैकेट स्टार्ट करके, वन से टू और ये टू का स्क्वायर हो गया फोर, वाई का स्क्वायर हो गया माइनस वाई का स्क्वायर हो गया y square minus four y right minus four y, तो ये हो गया two y into two minus four y, तो four plus y square minus four y with respect to d y. तो ये सिंप्लीफाई करने पे हमें क्या मिलेगा, वन बाई टू तो है ही मेरा। अच्छा यहाँ पे देखो जीरो से one y by three y three by three और जीरो से वन, इसको सोल्व कर लेंगे। देन प्लस फोर का इंटीग्रेशन मेरे पास क्या हो गया, फोर वाई, वाई स्क्वायर का क्या हो गया, वाई की power three by three minus four y इसका क्या हो गया, y square by two, limit क्या होगी मेरे पास वन से टू, राइट। चलिए इसको सिंप्लीफाई कर लो आप, वन बाई टू और इसकी अपर लिमिट होगी, ये आपके पास हो गया one by three, lower limit पे हो जाएगा ज़ीरो एंड देन प्लस यहाँ पे आपके पास हो गया four into two and then plus eight, two का स्क्वायर, टू की पावर थ्री हो गया eight by three minus four, two का स्क्वायर कितना हो गया, ये हो गया फोर बाई टू, चाहे तो आप इसे क्या लिख सकते हैं टू, इसको टू से काट सकते हैं, टू वाई स्क्वायर यानी कि two into four and then minus lower limit यानी कि minus four and then minus one by three and then plus two into one, right, क्योंकि एक माइनस ऑलरेडी यहाँ पे। तो इसको सिंप्लीफाई कर लो आप, ये हो गया आपके पास three by two and then plus four into two and minus four, तो ये आपके पास बच गया कितना, ये चार दूनी आठ और ये हो गया आपके पास कैंसिल, ठीक है। और यहाँ पर ये प्लस टू है ना, ये आपके पास बच गया माइनस का टू, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है, माइनस का टू और प्लस का एट बाई थ्री और माइनस का वन बाई थ्री, तो ये हो गया प्लस का सेवन बाई थ्री, राइट, प्लस का सेवन बाई थ्री। तो यहाँ पे हो गया आपके पास थ्री बाई टू और ये हो गया आपके पास माइनस का सिक्स देन प्लस का सेवन बाई थ्री, ओके। तो ये आपके पास हो गया three by two and then plus का वन बाई थ्री। यहाँ पे आपके पास सिक्स, तो आपके पास एलसीएम आ गया। तो कहने का मतलब ये कि काम तो इसमें कोई इतना मुश्किल नहीं था, छोटा-छोटा काम रिक्वायर्ड होता है यहाँ पे। अभी देखो ये आपका पार्ट रह जाता है, यहाँ पे एक छोटी सी कैलकुलेशन मिस्टेक रही है ऊपर, जो भी मैंने ऑब्जर्व किए कि ये जो वन बाई टू है ये इस पूरे इंटीग्रेशन में मल्टीप्लाई यहाँ पे वन बाई टू, राइट, ये वन बाई टू छूटा एक तो, ठीक, और ये थ्री बाई टू नहीं होगा, ये वन बाई सिक्स होगा, ठीक। और इसी तरह यहाँ पे, यहाँ पे इस कैलकुलेशन को आप लोग वेरीफाई कर लेना, ठीक है। मैं इसको रब कर रहा हूँ क्योंकि आंसर थोड़ा मिसमैच कर रहा है, ठीक। तो आप एक काम करिए, फाइनल आंसर मैं लिख रहा हूँ और इसको अपने से कैलकुलेट करिएगा, ठीक है। तो फाइनल आंसर मेरे पास आता है three by eight, which is the required answer. तो काम हम बहुत बड़ा नहीं करते, जैसे मैंने पहले भी कहा आपको, वही छोटा-छोटा काम हम करते हैं हमेशा, है ना। अब एक, अ, बहुत छोटा सा क्वेश्चन हम और लेते हैं साथ में, ताकि इसको और समझा जा सके थोड़ा डेप्थ में जाके, right. Evaluate the changing the order of the integration of the following, right. Now we start the solution. वही काम करना है, ठीक। तो फिलहाल के लिए मैं आप लोगों से कहूँगा कि इस क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करें, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको खुद से सोल्व करूँगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। थैंक यू वेरी मच, क्योंकि टाइम कम हो चुका है। ओके, मेरे मोबाइल की बैटरी भी कम है। So see you in the next video lecture. Thank you very much.